Hello friends, welcome to Alpha Chess. दोस्तों, आज हम आपके लिए FIDE candidates 2020 टूर्नामेंट से एक गेम लेके आए हैं जो कि ian nepomiatchi और wang hao के बीच खेला गया था और इसमें रसिया के ian nepomiatchi ने wang hao के एक अच्छे गेम में उनको मात दी थी और उस टूर्नामेंट को ian nepomiatchi लीड भी कर रहे थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कोरोना वायरस के कारण उस टूर्नामेंट को सस्पेंड करना पड़ा, बीच में ही रोकना पड़ा। तो आइए देखते हैं ये गेम में नेपोमेसी की एक शानदार जीत होती है petroff defense. तो यहाँ पे नेपोमेसी खेलते हैं ई फोर शुरुआत करते हैं, तो ई फाइव उनके अपोनेंट खेलते हैं। उसके बाद नाइट एफ थ्री से जवाब देते हैं जो कि स्टैंडर्ड ओपनिंग है। अगर यहाँ पर नाइट एफ सिक्स खेलते हैं तो ये आ, अदर ओपनिंग चली जाती है, रोय लोपेज या जे को पियानो या फिर स्कॉच डिफेंस वगैरह, स्कॉच। तो लेकिन यहाँ पे wang hao जवाब देते हैं नाइट एफ सिक्स और ये होती है petroff defense और जो कि इसको रशियन गेम भी बोला जाता है। तो यहाँ पे इसके बाद नेपोमेसी खेलते हैं नाइट क्रॉस ई फाइव, जो जो पॉन हैंगिंग था उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो उनके अपोनेंट फिर चलते हैं डी सिक्स, जो कि यहाँ तक अभी तैयारी चल रही है। तो डी सिक्स के बाद नाइट फिर बैक आता है एफ थ्री पे, उनके अपोनेंट खेलते हैं नाइट क्रॉस ई फोर, जो अपना पॉन उन्होंने दिया था उसको कैप्चर कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो है आ, फिर उनके अपोनेंट हाँ नेपोमेसी चलते हैं डी फोर और यहाँ पे वैसे कई स्टैंडर्ड मूव हैं जो कि हम खेल सकते हैं। एक डी सिक्स भी हो सकता है और नाइट एफ थ्री भी काफ़ी पॉपुलर मूव है, क्वीन ई टू भी एक हो सकता है। इस टाइप के कई मूव होते हैं, लेकिन फ़िलहाल यहाँ पे उनके अपन नेपोमेसी खेलते हैं डी फोर। तो यहाँ पे फिर wang hao जवाब देते हैं डी फाइव से, जो कि एक अच्छा मूव है क्योंकि वो उस जो नाइट ई फोर पे जो बैठ गया है उसको सपोर्ट कर रहा है। तो हाँ यहाँ पे इयान खेलते हैं फिर बिशप डी थ्री, फिर से जो है उनके अपोनेंट इसको नाइट को फिर से स्ट्रेंथन करते हैं और मजबूती देते हैं, तो वो खेलते हैं बिशप एफ फाइव और यहाँ पे कैसल कर लेते हैं इयान। तो फिर से wang hao जवाब देते हैं बिशप ई सेवन। अभी सिंपल डेवलपिंग मूव चल रहा है, वाइट ने कैसल कर लिया तो ब्लैक भी कैसल करने के लिए जाना चाहता है, तो वो बिशप ई सेवन के बाद यहाँ पे यान खेलते हैं रुक ई वन, जो कि एक अच्छा मूव है। ओपन फाइल में, सेमी ओपन फाइल में अपने रुक को प्लेस करना हमेशा अच्छा एक बेटर ऑप्शन रहता है। तो यहाँ पे कैसल कर लेता है ब्लैक। तो नेपोमेसी खेलते हैं यहाँ पे नाइट बी डी टू। अब आप दोस्तों देख पा रहे हो कि यहाँ पे जो नाइट ई फोर पे है इस पर तीन अटैक हो रहा है वाइट की साइड से, जबकि ब्लैक के दो डिफेंडर है, तो इसलिए जो है इस तरह से मतलब नाइट पे अटैक हो रहा है, एक पॉन एक्स्ट्रा मिल सकता है। इसीलिए जो है नेक्स्ट मूव में wang hao यहाँ पे खेलते हैं और अब आप देख सकते हो कि जो डिफेंड हो रहा है।
वो सिंपली दो पॉन दो से दो पीसेस से हो रहा है। इसलिए जो नेक्स्ट मूव में यहाँ पर खेलते हैं नाइट डी सिक्स, वो अपने आप नाइट को सेव कर लेते हैं। तो यहाँ पे खेलते हैं, फिर उसके बाद ian nepo में से खेलते हैं नाइट एफ वन। और नाइट एफ वन के बाद आप देख पा रहे हो कि पहले जो है जो उनका डार्क स्क्वायर बिशप था सी वन पे, ये जो है ब्लॉक था नाइट की वजह से, इस स्क्वायर पे नाइट बैठा हुआ था। इसलिए जो है एक नाइट एफ वन के बाद दो पर्पस सॉल्व होते हैं, एक तो नाइट बिशप भी अपना एक्टिव हो जाता है और नाइट भी अदर स्क्वायर पर जी थ्री पर जाने के लिए तैयार हो जाता है। इसीलिए जो है नाइट एफ वन एक अच्छा मूव है। लेकिन यहाँ पे फिर उसके बाद बिशप क्रॉस डी थ्री के साथ में wang hao इस बिशप को, जो कि डार्क लाइट स्क्वायर बिशप, जो कि किंग साइड अटैक को काफ़ी एक फ्यूचर में एक अच्छा अटैक दे सकता था, तो उसको जो है इसीलिए रिमूव करते हैं यहाँ पे wang hao, और वो सिंपली कैप्चर कर लेते हैं। तो क्वीन से फिर कैप्चर करते हैं यहाँ पे queen cross D three D six. अभी अपनी जो पॉन चेन है उसको स्ट्रेंथन कर रहे हैं। तो यहाँ नेपो में से फिर खेलते हैं बिशप एफ फोर, जो लास्ट पीस उनका माइनर पीस जो बचा हुआ था एक्टिव या डेवलपमेंट के लिए, उसको वो डेवलप करते हैं। तो यहाँ पे इसके बाद खेलते हैं knight A six. Wang Hao अपने नाइट को वो ए सिक्स के ए सिक्स के थ्रू सी टू पर लाना चाह रहे हैं। तो इसके बाद फिर यहाँ पे खेलते हैं, एक बेहतर मूव आता है, बेहतरीन मूव ian nepomiatchi की तरफ से, जो एच फोर। और दोस्तों ये जो मूव है ये ALPHA ZERO, जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एक इंजन है ALPHA ZERO, जो कि एक धूम मचा रहा है सुपर ग्रैंड मास्टर के लिए, काफ़ी अच्छा वो है। तो ये उसी का मूव है। ALPHA ZERO जो है एच फाइल को हमेशा किंग वाली एक, एक फाइल में जो पॉन है उसको एडवांस कर देता है एस सिक्स तक या फिर जहाँ तक है, उससे किंग साइड जो है थोड़ा वीकनेस आ जाती है। इसी को ALPHA ZERO के मूव को चलते हैं या नेपोमियाची यूज़ करते हैं इस टूर्नामेंट में। एच फोर चलने के बाद यहाँ पे उनके अपोनेंट खेलते हैं नाइट सी सेवन, जो उनका पुराना प्लान है। लेकिन अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो एक, एक और ब्लैक के कैंप में वीकनेस नज़र आ रही है। आप देख सकते हो कि जो भी एफ सेवन, जी सेवन और एस सेवन पर जितने भी तीनों पॉन हैं वहाँ पे कोई माइनर पीस नहीं दिख रहा है। ये तीनों माइनर पीस जो है काफ़ी दूर हैं किंग से। तो यहाँ पे अगर हम किंग पे इस साइड इस, इस समय अटैक करें तो एक अच्छा अटैक बन सकता है। तो इसी का फ़ायदा उठाते हुए यहाँ पे नेपोमियाची खेलते हैं नाइट ई फाइव। और दोस्तों चूँकि आप देख रहे हो कि नेक्स्ट मूव में आ, सीधी चेकमेट लगी हुई है एस सेवन पॉन पे, क्वीन क्रॉस एस सेवन के साथ में, इसीलिए जो है यहाँ पे wang hao कुछ भी देर बिना देरी के इस नाइट को एक्सचेंज कर लेते हैं, जो कि एक अटैक में किंग चेक किंग की ब्लैक के किंग की चेकमेट में काफ़ी एक अच्छा सहयोग दे रहा था। तो यहाँ पे इसलिए बिशप क्रॉस जी फाइव खेलते तो bishop cross G five F six. दोस्तों एफ सिक्स मूव हमेशा से ये ख़राब माना जाता है, क्योंकि ये पॉन, ये जो एफ सिक्स स्क्वायर है ये पॉन के लिए नहीं, ये नाइट के लिए बेहतर माना जाता है हमेशा से, इसलिए जो ये मूव बहुत अच्छा नहीं है। तो यहाँ पे नाइट रहता तो वो किंग की सेफ्टी के लिए ज़्यादा बेटर रहता है। तो फिलहाल एफ सिक्स के बाद फिर से बिशप एफ फोर पे आ जाते हैं।
नेपोमेसी अपने ब्लैक डार्क स्क्वायर बिशप को लेके। तो यहाँ पे फिर wang hao खेलते हैं क्वीन डी सेवन। और दोस्तों यहाँ पे ब्लैक का डेवलपमेंट लगभग पूरा हो गया, दोनों रुक कनेक्ट हो गए, क्वीन सेकंड रैंक पे आ गई है, तो ठीक चल रहा है। लेकिन जो यहाँ पे लड़ाई है किंग साइड अटैक की, वाइट के पास किंग साइड अटैक का पूरा इनिशिएटिव है, देख पा रही हो क्वीन भी जो है अटैक की तरफ एस सेवन की तरफ अटैक करने के लिए तैयार है। तो यहाँ पे नेक्स्ट मूव में नाइट जी थ्री, जो कि उनका लास्ट माइनर पीस एक्टिव होने से बच रहा था, जो कि एफ वन पे ज़्यादा कुछ पैसिव तरीके से रखा हुआ था, उसको वो एक्टिवेट करते हैं। तो यहाँ पे खेलते हैं उनके अपोनेंट रुक ए ई एट, तो बिशप क्रॉस डी सिक्स। यहाँ पे बिशप को एक्सचेंज कर लेते हैं वो, क्योंकि इसके बाद उनका पूरा प्लान जो नाइट नाइट और क्वीन के साथ में किंग पर किंग साइड अटैक करने का है। बिशप क्रॉस डी सिक्स के बाद wang hao खेलते हैं क्वीन क्रॉस डी सिक्स, तो नाइट एफ फाइव, अभी क्वीन पर अटैक है, queen D seven. Next move खेलते हैं क्वीन एच थ्री। और दोस्तों अगर आप यहाँ पे अगर ब्लैक सपोज ब्लैक यहाँ पे नेक्स्ट मूव में चलता है किंग एच एट, लेकिन दोस्तों अगर यहाँ पे ब्लैक किंग एच एट के अलावा अगर कोई और मूव चलता है तो क्या आप टैक्टिक्स जुड़ सकते हो? जैसे सपोज कि यहाँ पे नाइट बी फाइव चल दिया, तो दोस्तों यहाँ पे एक बेहतरीन डेडली पिन आ रहा है, आप देख पा रहे हो यहाँ पे ये जो नाइट है ये डिस्कवर अटैक दे रहा है किंग के साइड में। तो इस तरह से नाइट एच सिक्स प्लस पे चेक देने के बाद आप देख रहे हो कि इनको अपनी चेकमेट बचानी पड़ेगी किसी भी तरह, तो क्वीन हैंगिंग है, तो यहाँ पे एक फ्री का क्वीन मिल रहा था, इसलिए जो इस टैक्टिक्स के बाद किंग एच वन मूव जो है किंग एच एट मस्ट था, यहाँ पे उनके अपोनेंट किंग एच एट ही खेलते हैं। और इसके बाद फिर फिर से जो ALPHA ZERO का जो जो उन्होंने एच फाइल एड एच फाइल में जो पॉन एडवांस किया था उसको जारी रखते हैं अपने प्लान को, और वो खेलते हैं एच फाइव। तो यहाँ पर rook cross E one, Wang Hao exchange करते हैं पीसेस को ज़्यादा से ज़्यादा, तो रुक क्रॉस ई वन, तो रुक ई एट, तो रुक क्रॉस ई एट। यहाँ पे नेपोमेसी भी एक्सचेंज कर लेते हैं दोनों अपने रुक्स को, मेजर पीसेस को, तो नाइट क्रॉस ई एट के साथ में कैप्चर करते हैं, तो जी फोर। तो दोस्तों यहाँ पे जब कमेंट्री इस गेम के ख़त्म होने के बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है उनमें उन्होंने नेपोमेसी ने बोला भी कि जो जी फोर मूव था ये काफ़ी डबल एज था, दोनों तरफ था, क्योंकि इसमें वाइट की तरफ ब्लैक के लिए तो अटैक बन रहा है, लेकिन वाइट की जो किंग साइड है वो भी काफ़ी वीक हो रही है। तो यहाँ पे फिलहाल इस मूव के बाद फिर ब्लैक खेलता है ए सिक्स, तो बी थ्री खेलते हैं नेपोमेसी। अभी ये सिंपली मूव है क्वीन साइड में अपना पॉन चेन को थोड़ा ठीक करने का। तो इसके बाद खेलते हैं wang hao queen E six, और उनका सी एस सी थ्रेट है अभी इधर ई फाइल में पेनिट्रेट करने का, और उसके बाद वाइट को किसी भी तरह परपेचुअल चेक दे के या फिर कुछ अगर कहीं फॉर्क या कोई डबल अटैक बन सकता है तो उसकी तरफ ध्यान है। तो इनिशिएटिव एक तरह से ब्लैक लेना चाह रहा है। तो यहाँ पर तुरंत उस खतरे को भांपते हुए यहाँ पे नेपोमेसी खेलते हैं नाइट ई थ्री, और उन्होंने जो ई फाइल जो ओपन थी उसको अपने नाइट से ब्लॉक कर दिया है। तो ये एक अच्छा मूव है, डिफेंसिव मूव, और साथ में नाइट भी एक अच्छी पोजीशन पे है।
तो अभी नाइट ई थ्री के बाद फिर आ, उनके अपोनेंट wang hao खेलते हैं नाइट डी सिक्स, नाइट को फिर एक्टिवेट करते हैं वो, तो यहाँ एस सिक्स जो कि ALPHA ZERO का मूव था और जिससे इंस्पायर होके wang hao सॉरी नेपोमेसी इस गेम में इस मूव को उन्होंने चला था। तो एस सिक्स के बाद दोस्तों मजबूर रहना है कि जी सिक्स। उसके बाद अब आप देख पा रहे हो किंग साइड कितना वीक हो गया है और अगर आप देखिए किसी भी तरह से अगर वाइट की क्वीन अगर इस एट्थ रैंक पे आने में कामयाब होती है, सीधी चेकमेट लगी हुई है दोस्तों यहाँ पर। इसलिए जो है ये एच सिक्स जो है काफ़ी एक बेहतरीन डेडली पॉन बन गया है जो कि ब्लैक को ब्लैक के ब्लैक को किंग ब्लैक किंग की चेकमेट करने में काफ़ी सहायक होगा वाइट के लिए। तो यहाँ पे इसी चक्कर में फिर खेलते हैं। आ, इसके बाद नेपोमेसी यहाँ पर नाइट डी सिक्स के बाद खेलते हैं, सीधा जी सिक्स के बाद खेलते हैं सी फोर। अभी उनका प्लान है पूरा कि इस नाइट को जो है थोड़ा सा यहाँ से किक किया जाए। तो सी फोर के बाद डी सी फोर, तो B B C four, king G eight. फिर से यहाँ पे खतरा भाप लिया wang hao ने, तो उन्होंने अपने किंग को वो थोड़ा सा फिर से स्पेस लेना चाह रहे हैं, एयर देना चाह रहे हैं किंग को, ताकि किंग जो है कॉर्नर में कहीं चेकमेट ना हो जाए। तो इसलिए जो है उसके बाद अभी क्वीन एच टू खेलते हैं यहाँ पे। और देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि जो नाइट है ब्लैक का, वाइट का सॉरी, ई थ्री पे वो कितना बेहतरीन काम कर रहा है। वो इस पॉन को भी डिफेंड कर रहा है और ई फाइल को भी डिफेंड कर रहा है। तो यहाँ पे क्वीन एच टू के बाद अभी सीधा सीधा इस डायगोनल पे एक थ्रेट बना हुआ है। जैसे ही नाइट को किक होगा पॉन सी फाइव पे जाने के बाद, तो ब्लैक के लिए वाइट के लिए एक अच्छा अटैक बन बन रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे उनके अपोनेंट इसलिए अपने किंग को पहले से ही और पास में ले आते हैं, किंग एफ सेवन तो सी फाइव। यहाँ पे जो कि नेपोमेसी का प्लान था कि हम आ, किंग साइड में पेनिट्रेट करने का, तो वो उनको मिल रहा है सी फाइव चलने के बाद। जैसे ही नाइट बी फाइव पे आता है तो तुरंत जो है नेपोमेसी खेलते हैं क्वीन बी एट। अभी आप देखिए कि ब्लैक का किंग काफ़ी ओपन हो चुका है और एक अच्छा अटैक बन रहा है। और उसके बाद नेक्स्ट थ्रेड में क्वीन बी सेवन पे थ्रेड बन रहा है अटैक का, वो भी चेक के साथ में। तो यहाँ पे उसी खतरे को भांपते हुए यहाँ पे wang hao खेलते हैं क्वीन डी सेवन, तो क्वीन एच एट। अभी देखिए यहाँ पे थोड़ा सा ब्लैक फंस सा गया है, तो उसके सारे पीसेस जो कोऑर्डिनेट नहीं है। किंग ओपन हो गया तो क्वीन किंग ओपन है तो क्वीन जब भी क्वीन रहती है अपोनेंट के पास तो वो काफ़ी ज़्यादा खतरनाक हो जाता है। इसलिए क्वीन एच एट के बाद आ, उनके अपोनेंट खेलते हैं, ब्लैक खेलता है किंग ई सिक्स। तो यहाँ पे नेपोमेसी खेलते हैं एफ फोर। और आप देख रहे हो कि आ, पूरा आ, ये वाला आ, जो फिफ्थ रैंक है पूरी पैक है वाइट के अटैक से, तो ब्लैक किंग कहीं जा नहीं रहा है। तो इसलिए जो है उन्होंने एफ फोर खेला ताकि जो है ब्लैक किंग को कहीं पे चेकमेट में फंसाया जा सके किसी भी ट्रैप में। तो यहाँ पे जबकि उनका पॉन हैंगिंग है ई ई फोर पे, तो यहाँ खेलते हैं उनके opponent Wang Hao knight cross E four D four, queen G eight check, queen F seven पे चेक पे चाहते हैं। तो क्वीन सी एट चेक, तो क्वीन डी सेवन। तो यहाँ पे आता है फिर से क्वीन जी एट खेलते हैं। और दोस्तों यहाँ पे दो बार रिपीटेशन हो चुका है, तो लेकिन यहाँ पे तीसरी बार में रिपीट नहीं करते नेपोमैसी, और उनको एक बेहतरीन मूव यहाँ पे नजर आता है, वो खेलते हैं क्वीन डी एट। और जो प्रेस कॉन्फ्रेंस, इस गेम के बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी तो उसमें wang hao भी एक्सेप्ट करते हैं कि ये जो क्वीन डी एट मूव था इसको मिस कर गए थे गेम के टाइम पे, क्योंकि आप देख पा रहे हो कि ये जो है डी फाइल में पूरा पेनेट्रेट कर रहा है, अभी नाइट पे अटैक बन रहा है। और दोस्तों जैसे ही नाइट यहाँ से हटेगा तो डी सिक्स पे एक बेहतरीन चेकमेट का थ्रेट बन रहा है। और अगर देखिए जैसे नाइट अगर बी फाइव पे आता भी है तो हमारे पास जो है वाइट के पास ए टू से ए फोर पॉन है, जो कि वाइट ब्लैक के नाइट को बी फाइव से किक कर सकता है। इसीलिए जो ये मूव काफ़ी खतरनाक बेहतर मूव था वाइट के लिए। और ब्लैक जो है यहाँ पे फर्स्ट पूरी तरह फंस चुका है, तो क्वीन डी सेवन खेलते हैं, उनके opponent Wang Hao last hope है उनके पास। तो लेकिन यहाँ पे जो एफ फोर चला था उन्होंने, वो जो है यहाँ पे उनको एक अच्छा मूव था यहाँ पे, और वो उनको एक जीत दिलाता है। तो वो चलते हैं एफ फाइव चेक, और उसके बाद जी क्रॉस एफ फाइव का फिर से जब F G cross F five check खेलते हैं तो नाइट क्रॉस एफ फाइव के बाद आप देख पा रहे हो यहाँ पे जो है किंग जो है ये ओवरलोड हो गया है, ये जो है क्वीन को भी प्रोटेक्ट कर रहा है और ये नाइट को भी प्रोटेक्ट कर रहा है। तो इसी का फ़ायदा उठाते हुए यहाँ पे एक बेहतरीन मूव खेलते हैं और वही जो है गेम, इस गेम की गेम को उनके फेवर में ले जाता है। खेलते हैं queen cross D seven check, और किंग क्रॉस डी सेवन के बाद जो नाइट हैंगिंग हो जाता है यहाँ पे, इसी नाइट को फिर कैप्चर करके नाइट क्रॉस एफ फाइव के साथ में फिर किंग ई सिक्स खेलते हैं तो नाइट ई थ्री, और उसके बाद उनके अपोनेंट wang hao रिजाइन कर देते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि ये जो पूरे गेम का जो थीम चली है इसमें, वो चली है ALPHA ZERO के इस एच जो एच पॉन था उसमें जो किंग साइड में अटैक करने में जो एक अच्छी भूमिका निभाई, और उस फाइनली जो है किंग को एक तरह से चेकमेट या फिर उसको एक पीस ब्लैक को गंवाना पड़ा। तो ये जो है ये काफ़ी अच्छा कंसेप्ट चल रहा है जो कि ALPHA ZERO से लिया गया है। और तो इस तरह आपको ये गेम दोस्तों कैसा लगा हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए और हमारे चैनल को जैसे शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों। तो अभी मैं आपसे विदा लेता हूँ।